इमाचिल प्रदेश के विश्वस निये ज्वेलर बूशिन ज्वेलर सोलन। राज्य सरकारे विपक्ष को confidence में लेके लोगों के भले के लिए इनका क्रिणिमिन करती है और हिमाचिल प्रदेश में भी यही हुआ है। इंदोस्तान और पंजाब दोनों इंदोस्तान के इसी देश के अभी नंग हैं। और विपक्ष के नेता का ये कहना मुकेशे गृत्री जी ने ये अपने विचार दिया कि कि वहां फसे हुए लोगों को वहां की सरकारों ने पहले लाया एक दिन पहले लाया या कुछ घंटे पहले लाया। ये बाद ठीक है कि वहां के फसेव लोग बापीस आने चाहिए। यह वहां की सरकार का नेतिक दैटों भी हैं और उनकी जिम्मारी बनती आगर वहां की सरकारिं उनको नहीं लाती तो उनको कौ troops का उनीक सरकारों का यदायतो था लेकिन बिपक्ष के नेता का ये कहना ये विक्तब्य इसलिए देना कि वहां कॉंग्रस की सरकारे हैं राजस्तान में भी और पंजाब में तो हमारे को एक जिम्मेबार नागरीक होने पे हमारे पे प्रशंचिन लगता है कि हम यहां के जिम्मेबार नागरीक हैं विपक्ष के नेता का रोल निवाने लाएक हैं कि नहीं है ये माचल के लोगों ने 35-36 दिनों से लगातार इस वामारी से जूजते वो अपने घर पे रहे हैं उन्होंने योगदान अपना इसको निपने में दिया है और उन लोगों को जब बहार से वोग आएंगे तो उन्हों का सुरक्षा के गहरे में या उनका भला बुरा इसका डिसिसन लेने में यह माचल प्रदेश की सरकार और मुक्यमंतरी ने बिलकुल दियान रखा है ताकि वहां से आगे बमारी यहां ना फेले और मैं मुझे खुशी है कि सरकार का जैरम ढाकुर जी ने यह लिए लिया है कि पंजाब राजयस्थान रियाना दिल्ली या जो भी हिंदोस्तान में राजय हैं कॉंग्रस पार्टी के अधेक्ष उनसे बिप्रीत कह रहे हैं वो सरकार के सुर में सुर में सुर मिला रहे हैं और वो कह रहे हैं कि सरकार के उन्होंने प्रसंसा की है लेकिन विपक्ष के नेता अपने ही घर में उसे डिफरेंट बोली बोल रहे हैं उनकी बोली उनसे अलग उनके सुर अलग से सुर में वो बोल रहे हैं मुझे यह समझ नहीं आता कि विपक्ष के नेता उनसे अलग बोली बोलके कौन सी राजनीती करने जाने करने हो चा रहे हैं और ऐसी राजनीती जिससे उनके प्रदेश का अधेक्षी अनविग्या हैं लेकिन भार्तियंता हमारे आधेक्ष जैराम ठाकुर जी और राजी बिंदल जी समनवे बठाते हुए पूरे संगठन का उपर से नीचे तक समनवे है और इस समय ये समय राजनीती करने का नहीं राजनीती का फिर महुका आएगा राजनीती कर लेंगे और मेरी इस सफलता पुर्वक जो इमाच यही मेरी गुजाईश रहेगी कि इस वक्त को प्रात्ना करते हैं वो भी सबकी स्लामती की दूआ मांगे ना कि इस वक्त राजनीती अपना नफा और नुक्सान देखके करें इससे प्रदेश का भदा होगा